हेलो एफ्रिवन तो अब हम लिनिक्स के अगले वीडियो की तरफ चल रहे हैं तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ हमने गुरूप मैनेजमेंट लास्ट टॉपिक में किया था और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं परमीशन मैनेजमेंट का पार्ड तो दोस्तों मैं आपको ब तो चलो थोड़ा सा थिवरी के फार्मेट में समझते हैं चीजों को ठीक है तो यह परमीशन मैनेजमेंट पे करते क्या है पहले यह चीज़ समझते हैं ठीक है परमीशन मैनेजमेंट में होता क्या है तो दोस्तों परमीशन मैनेजमेंट में हम परमीशन की चीज़े देखत किसी folder पे read की permission कैसे देंगे कैसे चीनेंगे ठीक है किसी file पे read की permission कैसे assign करना है कैसे निकालना है remove करना यही सारी चीज़े सीखते हैं तो practically तो चलो ठीक है बात में देखेंगे पहले concept समझ लेते हैं theory कि किसी folder को अगर आपने read दिया तो क्या कैसा operation होगा वहाँ पे file को read दिया तो कौन सा operation होगा write दिया तो कौन सा operation होगा execute दिया तो कौन सा operation होगा और अगर read write execute दिया तो कौन सा operation होगा पहले इनके वारे में समझते हैं तो अब मैं आपको बता दूँ permission का जो attributes होते हैं न दोस्तों यह तीनी आपको मिलेंगे एक मिलेगा read R for read एक मिलेगा W for write और एक मिलेगा X for execute तीनी attributes आपको मिलने वाले read, write, execute अब इनकी numeric value भी है यह जो मैंने R लिखा है यह symbolic है ऐसे इनकी numeric value 4 होती है इसकी numeric value जो है वो 2 होती है और इसकी numeric value 1 होती है तो R for read W for write, X for execute ठीक है तो अगर हम R, W, X को combine कर दे तो यह ऐसे हो जाता है R, W, X ठीक है और अगर इनको numeric में देखें तो 7 clear अब समझते हैं थोड़ा सा आगे चलके अगर आपने किसी folder को किसी folder में अगर आपने read की permission दिया तो इसका मतलब क्या है और ने read की दिया तो दोस्तों अगर आपने किसी folder में read की permission दिया इसका मतलब यह होता है कि उस folder के अंदर क्या रखा हुआ है वो चीज़ आप list कर सकते हो मतलब उस folder पे आप ls command execute कर सकते हो और अगर आपने folder पे w की permission दिया तो क्या होगा अगर आपने किसी folder पे w की permission दे दिया मतलब write की permission दे दिया इसका मतलब आप folder के अंदर कुछ content वेगरा create कर सकते हो कुछ file folder बना सकते हो ठीक है इसी तरीके से अगर हमने folder पे execute की permission दिया इसका मतलब क्या है execute मतलब enter करना अगर आपने किसी folder में x की permission दिया दोस्तो तो आप उस folder के अंदर इंटर कर सकते हो मतलब cd कवांड से जा सकते हो यह होता है मतलब अब कई वर situation ऐसा आता है कई वर situation ऐसा आता है कि किसी ने आप से बोला कि folder पे read की permission दे दो ठीक है आप गए folder पे read की permission दे की आ गया अब क्या होता है कि जब बंदा cd command चलाता है जब बंदा ls करता है उस folder पे ठीक है जब बंदा उस फोल्डर पे एलेस करता है पारिश पूल्डर को अगर किसी बंदे ने बोला फोल्डर पे रीड की परमीशन दे दो थीक है आप फोल्डर पे गए है आपने रीड की परमीशन दे के बाहर आगए अब उस फोल्डर पे अगर आप एलेस चलाओगे न तो नहीं चलेगा क्योंकि इंटर करने की तो परमिशन ही नहीं है तो देखोगे कैसे भाई समझ आ रही ने मेरी बात तो इसलिए अगर आपसे कभी कोई बोलता है कि फोल्डर पे रीड की परमिशन दे तो इसका मतलब आपको एक्स अपने साइड से एड कर दें क्योंकि अगर आपने एक्स नहीं दिया तो रीड की परमिशन भी काम नहीं करी इसी तरीके से किसी ने आपसे बोला कि फोल्डर पे राइट की परमिशन दे दिजिए और आप गए फोल्डर पे राइट की परमिशन दे के आ गए बस राइट की दिए अब वो बंदा उस फोल पूल्डर पर राइट की परमिशन दे दीजिए इसका मतलब है कि आपको उसके उपर रीड और एक्स अपने साइट से एड करना पड़ेगा दोस्तों जब कोई चीज लिस्ट कर पाओगे तभी तो राइट कर पाओगे ना समझो चीजों कर तो कई वर हमारे बॉस जो होते है वह ऐसे हमसे बाते करते हैं मतलब सौट कट तरीके से बात करते हैं वह बोलते हैं इस पर रीड की परमिशन दे दो अब हमने रीड की दे के आगे अब काम नहीं कर रहा हूं तो हमें यह पहले से पता होना चीजिए कि भाई एक्स को एड करना है किस ने बोला कि इस फोल्ड आपको राइड की परमिशन देना है इसका मतलब आपको रीड और एक्स अपने साइड से एड करना है तो इस लिए तो हम यह चीज़े पढ़ रहे हैं कि हमें चीज़े समाज आने चीज़ें ठीक है यह सारी प्रैक्टिकल मैं करके दिखाऊंगा तो आई हो पी चीज़े आपको समझ में आ गई होगी अगर किसी फोल्डर पर रीड रीड दिया तो क्या मतलब है राइड दिया तो क्या मतलब है ठीक है अगर आपने किसी फोल्डर पे X दे दिया इसका मतलब क्या है कि फोल्डर के अंदर जा सकते हो LS नहीं कर सकते है फिर आप कुछ create नहीं कर सकते है ठीक है इसी तरीके ते अगर आपने किसी फाइल को read की permission दिया तो क्या मतलब है फाइल को आप पढ़ सकते हो write दिया क्या मतलब है फाइल के अंदर कुछ लिख सकते हो और X दिया क्या मतलब है कि फाइल को execute कर सकते हो मतलब कोई फाइल आपने बना है तो उसको आप execute कर सकते हो via script through ठीक है तो यह चीज़ आपको समझ में आ रही होंगी इसी तरीके से permission जब हम किसी folder का अगर हमें permission देखना है तो हमें यह command चलानी पड़ती है ls-ld और किसी file का permission देखना है ls-l तो मैं आपको दिखाता हूँ ऐसा practically manner ठीक हम एक folder बनाते हैं mkdir new daily नाम का एक folder हमने बनाया और ls-ld किया new daily तो यह देखो इसकी permission यह आगी अब इसकी permission total देखा जाए तो यह main जो होते है यहाँ पे 10 attributes आपके सामने नजर आ रहा है one यह one ए when attributes हो गया यह यह वाला d जो है और यह nine हो गया और यह के dot आ रहा है ठीक है तो मैं समझाता हूँ total ग्यारा attributes होते हैं permission को पढ़ने के लिए तो अब मैं इसको copy करके यहाँ पे रखता हूँ और फिर मैं आपको समझाता हूँ चीक है बहुत ही ध्यान से समझना दोस्ता हूँ तो मैं थोड़ा सा इसको दूर दूर कर देता हूँ ऐसे बार्ट देता हूँ मैं थोड़ा सा इसको दूर दूर कर देता हूँ ठीक है समझने में clear होगा तो दोस्तों यह देखा जाए तो 11 attributes है यहाँ पे total अगर आप गिनो तो पहला वाला जो attributes है जैसे डी है तो डी आपको डीनोट करता है this is the directory this is the directory डी फॉर डीनोटिंग ठीक है उसके बाद यह जो attributes है यह तीन attributes यह तो आपको बता read है write है execute है और यह जो तीन होते हैं दोस्तों यह तीनों attributes honor का permission होता है honor भाई इसका honor कौन है उसके बाद यह तको read और minus है और accept मतलब read w खा गया यह होते है group के group honor जो भी group honor है उसके permission लिखे हुए और दोस्तों यह जो होता है read और write यह other के लिए होता है अभी बताओंग अधर कौन हुआ है हाँ यह तीन attributes other और यह जो dot आपके सामने दिख रहा है यह चोटा सा यह dot है दोस्तों यह बताता है इस folder पे advance permission लगी है कि नहीं बोले तो acl बताता है तो अगर dot है मतलब acl नहीं लगा अगर यह dot plus में convert आपको कभी दिखता है तो समझाव acl लगा इस फोल्डर के उपर तो टोटल ग्यारा attributes से जिसमें से permission का जो main है और last वाला acl बताता है dot है मतलब acl नहीं है और अगर यह plus में convert हो गया है इस में acl लगा हुआ है तो ओनर का मतलब क्या हुआ जिसने फोल्डर बनाया वह उसका ओनर है उस ओनर पर read और write एक्स की permission है उसकी वाँ जब आपने देखा जब फोल्डर बनाते हो तो ओनर का column भी आता है जिसने फोल्डर बनाया है उसके अलावा इस OS में जितने भी users होंगे उसारे others होंगे तो other को read और x की permission है मतलब write नहीं कर सकता है ठीक है इसी तरीके से file देख लेते हैं file का भी ऐसी होता है file बनाते है touch new file करके file की permission ns-l से हम देखते है new file यह देखिए तो file में इस तरीके से आपको नजर आएगा यहाँ पर भी 11 attributes है जिनको आप समझ सकते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं ठीक है तो यह इसको भी तीन तीन बहाग में बाट दिते हैं माइनस यह बताता है this is the file file टाइप बता रहा और यह बता रहा भाई honor का permission honor को भी read or write x नहीं है यह बता रहा भाई group honor का यह बता रहा भाई other का और यह dot बता रहा भाई actual में जो permission होता हो यह होता है यहां से start होता यहां था ठीक है यह first वाला तो attributes बताता है this is the file type और directory टाइप तो अगर आप यह first वाल attribute को छोड़ दे तो उसके starting का जो तीन करेक्टर है यह honor का permission बता रहा उसके बात कतिन group honor का उसके बात कतिन other का और last का dot बताता है acl नहीं लगा मतलब advance permission नहीं है अगर कभी प्लस में नजर आता है तो समझना advance permission है जो हम देखेंगे आगे चलके ठीक है कि इसी तरीके से थोड़ा सा और आगे चलते हैं और आगे की बात यह कि दोस्तों जब एक route user कोई directory बनाता है तो तो डायरेक्टरी पर default permission क्या होती है ओ देखते हैं और अगर कोई route user कोई file बनाता है तो उस फाइल पर default permission क्या होती है वो देखते है ठीक है तो बहुत ज्याद इंपोर्टेट है default permission permission of directory if root user will create अगर root user ने बनाया तो क्या हो तो root user अगर एक directory बनाता है mkdir इंडिया तो इसकी permission क्या होगी मैं आपको बता देता हूँ इसकी permission आपको इस तरीके से नजर आएगी rwx पहले तो d होगा ठीक है फिर होगा rwx फिर होगा r-x फिर होगा r-x फिर होगा r-x ठीक है इस तरीके से होगा ठीक है और अगर हम इसको as a numeric value call करें तो r की value 4 हो गई w की value 2 हो गई और इसकी value 1 हो गई और इनको plus कर दिया जाए तो 7 हो जाता है तो हम इसको direct 7 भी लिख सकते हैं ऐसे r की value 4 minus right है नहीं x की value 1 तो हम इसको 5 पोल देते हैं और इसको भी हम 5 पोल देते हैं मालों touch करके एक file मनाई तो इस पर क्या होगा इसको इस तरीके से नज़राएगा आपको read x read and write read read ऐसे नज़राएगा मतलब owner को read और write है एक्स नहीं होता क्योंकि कोई भी file को इक्स नहीं करता सिर्फ इसको cat करता है या उस पर कुछ edit वगरा करता है ठीक है और group को क्या read है और other को भी read है यह default इसको numeric बोले तो value 2 and 4 and 2 तो क्या हो जाएगा 6 इसकी value क्या हो गई 4 इसकी value 4 तो आप इसको as a shortcut 644 भी बोल सकते हैं ठीक है तो यह तो root की ओकई पर default permission अगर root user ने कोई directory बनाई और कोई file बनाई तो यह default permission होता है अब बात करते है default permission of directory if normal user will create हम यहाँ पर directory and file दोनों लिख देते हैं ठीक है और यहाँ पर भी वही लिख देते हैं अब समझते में क्या होता है तो normal user ने अगर कोई directory बनाया mkdir इंडिया तो इसकी permission यह इस तरीके से नजर आएगा दोस्तों आपको d read write x read write x और read minus x ऐसे है ठीक है तो मतलब भई इसका honor कौन होगा जो भी normal user बनाया उसका honor होगा तो उसको क्या permission है 7 उस folder का group honor भी वही होगा तो 7 मतलब जो folder बनाता है वही उसका honor होता वही उसका group honor होता है 7 और other को क्या है वही 5 तो 775 आप बोल सकते है ऐसी अगर उसने file बना दी touch इंडिया तो file को क्या permission है इस तरीके से आएगा नजर आपको आर्ट डब्लू आर डब्लू और ऐसे आएगा मतलब honor के पास 6 की permission है group honor भी 6 वही होगा और इधर 4 तो other user मतलब accept जैसे यह नॉर्मल यूजर है तो हैरी कर अब बाकि सब other के पार्ट है तो दोस्तों यह default permission है ठीक है तो अगर आपसे कोई इंटर्व्य में पोस्ता है कि भाई default permission यह जो default permission है root user अगर कोई directory बना है तो default permission आप बता सकते हो file बना है तो यह होती है और normal user ने बना है तो यह होती है और यह होती है अब हम पूरे topic में यह ही सीखेंगी भाई इन permission को कैसे change करना है 755 से हटा के 700 कैसे करना है read हटाना है किसी को read देना है यह सारी चीज़ हम पूरा practical में देखेंगे तो चलो टीक है फिर यह एक permission का theory वीडियो था अब अगला वीडियो होगा मेरा practical के ऊपर और अगर आपको यह concept समझ में आ रहा है और पसंद आ रहा मेरा वीडियो तो दोस्तों इसको like और subscribe करना मत भूलिए और अपने दोस्तों को भी सियर करें चलो बावाई फे मिलते हैं